आज का टोपिक है अपना कलास A टाइब की आग कोन सी होती है कलास A टाइब की आग किस प्रकार का इंदन जल कर लगती है और कही पर भी कलास A टाइब की आग लग जाती है तो कलास A टाइब की आग को कैसे गुजाया जाता है और कहीं पर भी class A type की आग लग जाती है तो उस class A type की आग को बुजाने के लिए किस type का fire extinguisher का उभ्योगर करके class A type की आग को बुजाये जाता है इस वीडियो के मातल से बिल्कुल सरल और आसान बासा में step by step पुरी detail में बात करने वाले हैं वीडियो को last तक देखते रहें सबसे पहले तो अपने यह समझते हैं कि आग कैसे लगती है आग तीन चीजों से मिलकर लगती है नमबर एक oxygen नमबर दो इंदन नमबर तीन तापमान यह तीनों चीजें एक साथ मिल जाती है तो एक chain reaction बन जाता है उसी chain reaction से आग लग जाती है अगर इन तीनों चीजों में से किसी एक चीज को खतम कर दिया जाता है तो आग बूच जाएगी अब समस्ते है कि class A type की आग कोंची होती है class A type की आग वह आग होती है जो आग ठोस पदार्थ इंदन जलकर लगती है वह आग class A type की आग होती है जैसे लगडी, कोईला, कागज, कपड़े, आदी इस प्रकार का ठोस्पदार्थ इंदन जलकर जो आग लग जाती है वह आग क्लास A टाइप की आग होती है अब समझते हैं कि अगर कहीं पर भी क्लास A टाइप की आग लग जाती है तो उस आग को कैसे बुजाये जाता है अगर कहीं पर भी क्लास A टाइप की आग लग जाती है तो क्लास A टाइप की आग को बुजाने के लिए क्लास A टाइप का फायर एक्स्टिंग यूसर उप्योग करके क्लास A टाइप की आग को बुजाये जाता है क्लास A टाइप फायर एक्स्टिंग यूशर का कलर कोड लाल होता है और क्लास A टाइप फायर एक्स्टिंग यूशर के अंदर पाने और सोडा बरा हुआ होता है अगर कहें पर भी क्लास A टाइप की आग लग जाती है तो उस आग के उपर क्लास A टाइप फायर एक्स्टिंग यूशर का उप्योग करके क्लास A टाइप की जो आग लग जाती है उस आग के उपर पानी का सिड़का किया जाता है और क्लास A टाइप की आग में तापमान खतम हो जाता है और क्लास A टाइप की आग बुझ जाती है तो आपको इस वीडियो के मादन से बिल्कुल किलियर हो गया होगा कि क्लास A टाइब की आग कोंची होती है क्लास A टाइब की आग किस प्रकार का इंदन जलकर लग जाती है तो क्लास A टाइब की आग कहलाती है किस टाइप का fire extinguisher का उप्योग करके कलास A टाइप की आगों को कैसे बुजाए जाता है यह आज आपको बिल्कुल किलियर हो गया होगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को भी तुरंट सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्त को भी शेयर करें फिर मिलते ही एसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक जय हिंद जय बारत